हेलो प्रेज दे लॉर्ड गाइज आई होप सो आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ परमेश्व की दया से और आज हम एक वचन देखेंगे वाइबल से प्रोभवव चैप्टर 16 वर्स 5 में इस प्रकाल लिखा है सच में में प्रियों यहां वचन हमें बताता है कि सब मन की घमंड़ियों से यहां भर मैं घ्रीना करता है मैं दिरता से करता हूं ऐसे लोग निर्दोस्त नहीं ठहरेंगे अन्पनिस्ट, सच में मेरे पीओ, अगर हमारे अंदर आज भी घमंड है, तो हम अन्पनिस्ट निर्दोस नहीं ठेहरेंगे, क्योंकि घमंड यहुआ के साथ चलने का सबसे बड़ा रुकावट है, और यह घमंड हम जो करते हैं अपने उपर, किस बात की घमंड, हमारा अपन है ही क्या, सब तो परमिशो का दिया हुआ है, अगर परमिशो का दिया हुआ चीज है, तो उस पे हमें घमंड नहीं करना चाहिए, परमिशो को धन्यवाद देना चाहिए, परमिशो को ठैंक्स बोलना चाहिए, कि उसने हम पर मर्शी किया, दया किया, क्योंकि हम सब इसके लाएक भी नहीं थे, फिर भी पर्मीश ने हम पे डया किया और ये जीवन भी पर्मीश के हाथ institutions में है जब चाहेगा पर्मीश ले के जा सकता है तो उचित है कि गउवन्मंट ना करें पर्मीश के दिये हुए चीजों पे धन्यवाद दें और सबों को आसिस दे अपने चीवन के द्वारा और प्रभु आप सबों को आसिस दे थेंक यू, God bless you all